जी हाँ, अभी आयांश को देख रहे हैं आप तस्वीर में। आयांश की क्या हालत है वो भी देख सकते हैं आप, कैसे इसको खाना खिलाया जा रहा है और कैसे इसका दिन पर दिन सेहत गिरते चला जा रहा है। कहीं ना कहीं अयांश अभी मौत के कगार पे पहुंच चुका है। एक माँ और बेटा का क्या बेबसी हो, हो सकती है, आप खुद देख सकते हैं तस्वीर में। बहुत लोग इनको परेशान करते हैं, जो लोग डोनेशन दिए हैं वो भी पैसे वापस मांगते हैं, उसके साथ साथ गाली गलौज भी करते हैं। अभी जो आपके साथ घटना हुई है उसके बारे में बताइए।
और सर ये चीज़ें बहुत पहले से चलती आ रही है। एक आदमी है बेगूसराय का, उसका नाम शायद आर सी कस आर सी कश्यप या कुछ ऐसा ही नाम है। वो शुरुआत में हमारे घर आया था डोनेशन लेकर और वो पैसा वापस करवा लिया, उस समय भी वापस करवाया वो। उसके बाद फिर हमारे घर आया और बोला कि आपको मैं डोनेशन दूँगा, एक दो दिन में दूँगा। उसके बाद सर वो वहाँ गया, उसके बाद वो एक रिसिप्ट मुझे भेजा। वो सर वो हमारे घर करीबन सितंबर में आया था और वो रिसिप्ट अगस्त का था सर, मतलब मेरे घर आने के पहले का रिसिप्ट था। और उसके बाद से वो लगातार पैसे की मांग कर, उस समय भी उसने काफ़ी गाली गलौज किया था। फिर हमने पैसे वापस कर दिए थे क्योंकि उस समय सर हमारे साथ सिचुएशन बहुत ख़राब था, मतलब शुरुआत उस समय ही इसके फादर जेल गए थे तो सिचुएशन बहुत ख़राब था, हमने उसके पैसे रिटर्न कर दिए।
आपने पैसे रिटर्न कर दिए थे, ध्यान से सुनिएगा, गाली गलौज करके पैसे वापस वो इंसान ले लिए थे।
सर हमारे पास हमारे पास उसका रिसिप्ट भी है जो हमने पैसे रिटर्न किए थे उसे।
आगे क्या हुआ?
पचास हज़ार उसने वापस ले लिए। फिर वो हमारे घर आया, फिर बोला कि मैं आपको पैसे दूंगा, अ, सब कुछ सही था। फिर आया खुद से वो आया हमारे घर, वो पैसे लेकर नहीं आया था, उसने बोला कि मैं पैसे दूंगा। उसके बाद फिर एक रिसिप्ट भेजता है, यानी मेरे घर आने से पहले का वो रिसिप्ट भेजता है कि एक लाख मैंने आपको दिया। लेकिन सर उसमें कितनी सच्चाई है ये मुझे भी नहीं पता कि वो डोनेशन का पैसा था, किसी से वो लेकर पैसा दिया था या क्या था, मुझे नहीं पता। उसके बाद सर बहुत गंदी गंदी गालियाँ, मतलब जब मैं उदयन हॉस्पिटल में बाबू को लेकर थी उस समय भी बहुत गंदी गंदी गालियाँ दिया, बहुत तरीके से मेंटली टॉर्चर करता था कि पैसे दे दो नहीं तो मैं ये कर दूँगा वो कर दूँगा, रोड पर बैठा दूँगा। मतलब मैं वो गाली सर बोल भी नहीं पा रही हूँ कि वो इस इतना गिरा हुआ इंसान है, वो बेगूसराय का वो आदमी है, वो इतना गिरा हुआ है सर। आप लोगों ने भी उसका वीडियो सर बनाया था। उसके बाद सर फिर आज सुबह से आज परेशान कर रहा है, बार बार फ़ोन करना, गंदे गंदे, जी सर, गंदे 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 मैसेज करना।
आज भी परेशान किया, क्या बोला आज?
मुझे ये मैसेज करके दिया कि नेहा सिंह तुमको घर से लेते उठा कर लेके जाएंगे, तुम्हारे भाई को उठा कर ले जाएंगे, और भी बहुत तरह की बातें सर जो कि मैं बोल नहीं सकती हूँ, बहुत गंदी गंदी बातें। मतलब एज अ प्रॉस्टिट्यूट मुझे वो ट्रीट कर रहा है। आप समझ सकते हैं कि मतलब कितनी गंदी गंदी वो गालियाँ दे रहा है। तो आ, मतलब सर मुझे बड़ा वो होता है कि मेरा सिचुएशन ऐसे ही ख़राब है, ऊपर से लोग इस तरीके की काम कर रहे हैं और बहुत सारे लोग नहीं हैं ऐसे गिने चुने एक, ये तो खैर पहला इंसान ऐसा है कि मुझे इस तरीके से इतनी गंदी गंदी गालियाँ दे रहा है। तो मैं आप सबके माध्यम से बस उसे यही कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ ऐसी चीज़ें ना करें कि फिर हम कोई गलत स्टेप उठाएं। और, और मैंने आज
जी नहीं, अभी आपके साथ जो मानसिक प्रताड़ना किया जा रहा है उस व्यक्ति के द्वारा, कॉल किया जा रहा है, मैसेज किया जा रहा है, लगातार कॉल पे परेशान किया जा रहा है, एक तरह से आपको मानसिक प्रताड़ना कर रहा है।
सर मेरे पास
आप आराम से मानहानि का केस कर सकती है उस इंसान पे, क्यों नहीं कर रही आप?
अब सर मेरे पास उसके सारे स्क्रीनशॉट हैं, सारा कुछ उसका व्हाट्सएप जो टेक्स्ट, सर मेरे पास सारा प्रूफ है, मैं चाहूँ तो केस कर सकती हूँ, मैं बस इसके कारण रुकी हूँ।
तो आप केस कर सकते हैं ना, F I R कर सकते हैं।
और आज मैंने थाने में फ़ोन भी किया, मैंने बोला भी, हाँ थाने में बात किया, मैंने थाने में ये बोला कि इस ना इस नाम का एक आदमी है, ये हमें काफ़ी मेंटली टॉर्चर कर रहा है, परेशान कर रहा है, क्योंकि ये रूपसपुर थाना हमारे पास में ही पड़ता है, हमारे एरिया का ही है।
ऐसा हाँ, थाने में बात की, क्या बात हुई थी?
तो इन सब चीज़ों से वो अवगत हैं कि बच्चे के लिए हम क्राउड फंडिंग कर रहे हैं। उन्होंने बोला कि मैडम वो जब आपके घर आता है तो हमें तुरंत आप रिंग करिए, मैं तुरंत पहुंचूंगा, बिना लेट किए हुए मैं तुरंत वहां पहुंचूंगा और उसे आप बुलाइए। उन्होंने खुद कहा कि आप उसे बुलाइए मैडम, कि उस तरीके का वो हरकत कैसे कर सकता है।
देखिए, अभी बच्चे की जान इम्पोर्टेंट है। बच्चे के जान बचाने के लिए बहुत सारे लोग लगे हुए हैं अयांश को, लगातार लोग कमेंट करते हैं, अयांश के लिए दुआ मांगते हैं। आप देखे होंगे हर वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट होते हैं, अयांश को बचाने के लिए जाने कहाँ कहाँ से लोग आते हैं और इनको डोनेट करते हैं। और उसी में से कोई एक दो ऐसे इंसान होते हैं जो लगातार मानसिक प्रताड़ना करते हैं, एक माँ के अग्नि परीक्षा का इम्तिहान लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब मैंने दिखा रहा हूँ आपको कि मैं चाहूँगा थोड़ा सा नज़दीक से दिखाएं आप, इस बच्चे की क्या गलती है, इस बच्चे की क्या गलती, इस बच्चे के लिए एक माँ इतनी गाली सुन रही है, लोगों की पर लोगों की गाली सुन रही है, लोगों को रोज़ अपनी बातों से जवाब दे रही है कि ऐसा कुछ नहीं है।
ये सर उसके कुछ मैसेज हैं,
कितना देखिए,
उसके कुछ मैसेज है, ये तो सर कुछ भी नहीं है। इस मैसेज में आप देख सकते हैं, इस मैसेज में इसने लिखा है अगर सीधा उंगली से घी नहीं निकलेगा तो आप सोचे होंगे कि सात करोड़ तेईस लाख का मालिक हो गए। ये मत सोचना मैडम, नहीं तो मैडम जो आपके रुपए दिए आपको और आपके भाई को घर से उठा लेंगे, रुपए लेकर दीजिए। और क्यों बैठे हैं, मतलब ये सर बहुत नॉर्मल मैसेज है,
जी हाँ, देख सकते हैं, देख सकते हैं आप कि किस टाइप का मैसेज किया जाता है इनको।
ये बहुत सामान्य मैसेज है सर।
और ये कहीं ना कहीं ये धमकी है, ये कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के द्वारा धमकी दिया जा रहा है इनको कि मेरा पैसा वापस करो। क्या सबूत है कि आपने पैसा डोनेट किया था? बिहार के इतने सारे लोग डोनेट किए हैं, अब कोई आके बोलेगा कि हम 5 लाख डोनेट किए, मेरा पैसा वापस कीजिए। पहली बात तो ये कि डोनेशन का पैसा वापस नहीं होता है। ये डोनेशन का पैसा अगर बच्चे का इलाज नहीं होता है तो इस पर सरकार की हक होती है या फिर किसी एनजीओ का हक होता है, इस पर पर्सनली किसी का हक नहीं होता है। ये 7 करोड़ का मालिक ना नेहा सिंह है, ना नेहा सिंह का भाई अंकित सिंह है, ना ही आलोक सिंह है। क्या मैं सही बोल रहा हूँ?
बिल्कुल सर, ये डोनेशन का पैसा है और ये अयांश के इंजेक्शन के लिए ऐसे तो बहुत सारे लोगों ने पैसे दिए हैं।
ये एक लाख की बात कर रहा है, पहले ये पचास हज़ार की बात किया, पचास हज़ार हमने रिटर्न भी कर दिया। हमारे पास उसका जो भी है हमारे पास प्रूफ है कि हमने रिटर्न किया है। बाकी सर उसके सामने भी मैंने वीडियो बनवाया था, वो उसके सामने मैंने बोला है कि हाँ मैं आपका पैसा पचास हज़ार रिटर्न की हूँ। तो
देखिए लोग कितना गिर सकते हैं, आपके नज़र के सामने ये एक माँ बयां कर रही है। न जाने कितने कॉल आते हैं इनके पास, कहा जाता है कि मेरा पैसा वापस करो। अरे भाई एक बात बताइए, जो पैसा डोनेशन में जाता है, कोई आपने मंदिर के लिए जो पैसा डोनेट किया था, क्या आपका औकात है जाके मंदिर वाले से पैसा मांग ले वापस? अब मंदिर वाले पैसा दे दे आपको। डोनेशन का पैसा कभी वापस नहीं होता है। डोनेशन का जो ही पैसा आया है, सात करोड़ चौबीस लाख के लगभग जो पैसा पहुंचा पैसा है अयांश के खाते में, वो अयांश के लिए आया है, ना कि उसके मम्मी के लिए आया है, ना ही उसके भैया के लिए आया है, ना उनके भाई के लिए आया है, और ना ही आलोक सिंह के लिए आया है। अगर ये पैसा अगर कुछ ऐसा हो जाए, पैसा का अगर यूज हो, इस पर सरकार का हक है, कहीं ना कहीं इस पर सरकार का हक है।
बिल्कुल सर, सरकार का ही हक है।
अगर मान लिया जाए कि इस जो पैसा आया है इसका यूज ना हो तो क्या क्या हो सकता है? आप ही बताइए।
सर हमारे पास बस लास्ट ऑप्शन है, अगर कल को कुछ ऐसा वैसा होता है तो सर ये पैसा हमारा नहीं है, ये लोगों का पैसा है। तो ये सरकार सरकार को कहीं हम कहीं ना कहीं देंगे या फिर ऐसे जगह।
तो सरकार भी तो आपको छोड़ेगी नहीं ना, सरकार तो पूछेगी सवाल कि सात करोड़ जो चौबीस लाख उसका हिसाब क्या हुआ, क्योंकि वह पब्लिक फंडिंग है।
हाँ
पब्लिक फंडिंग हमेशा सरकार का हक होता है या फिर किसी एनजीओ का हक होता है।
बिल्कुल सर, हम हम तो यही सोचे हैं कि अगर अगर हम नहीं कर पाते हैं तो वो एनजीओ में हम पैसा दे देंगे जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं, शायद दूसरे बच्चे के काम आ जाए वो पैसा। ऐसा नहीं है कि इस इस पैसे को हम यूज़ करेंगे या किसी और चीज़ में लगाएंगे, ये बच्चे के लिए पैसा आया है तो ये इसी के लिए है और इसके काम नहीं आया तो दूसरे बच्चे के काम आएगा।
जी हाँ, मैं दिखा रहा हूँ कि कैसे एक माँ को एक अग्नि परीक्षा से होकर गुजरना पड़ रहा है इस समाज में। आप देख सकते हैं, आप अभी देखिए क्या सिचुएशन हो गया है। अगर मीडिया वाले अगर नहीं दिखाएंगे तो कौन दिखाएगा? सात करोड़ जो चौबीस लाख रुपया आया है, इसके बारे में हम जानकारी नहीं देंगे तो कौन जानकारी देगा? कमेंट करना, घर पे कमेंट करना बहुत आसान है, और अयांश के घर पे आके डेली न्यूज़ बनाना हो, आके कभी देखिए कितना मुश्किल होता है यहाँ पे आने में। आने तो यहाँ के आने तक का रास्ता नहीं है, कैसे कैसे लोग पहुँचता है अयांश के पास में, अयांश का न्यूज़ बनाता है। बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, क्या रिक्वेस्ट करना चाहती हैं कि ऐसे घटना ना हो आपके साथ?
बिल्कुल सर, मैं सबसे बस यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ आप लोग इस तरीके का चीज़ ना करें, क्योंकि इससे मैं, मेरे पति तो मेरे पास नहीं है, इससे पहले से मैं परेशान हूँ, मेरा बच्चा मतलब कब क्या इसके साथ हो जाए ये मैं भी नहीं जानती हूँ।
नहीं, ये इंसान तो गुंडागर्दी पे उतर गया ना, बोल रहा है कि दोनों को उठा लेंगे, घर से उठा देंगे। कहा भाई साहब इतना आसान है क्या घर से उठाना?
सर ये सर सर ये चीज़ें आपने कुछ नहीं देखा सर, ये मैसेज कुछ नहीं है, जो मैसेज ये करता है उसके सामने ये मैसेज कुछ नहीं है सर, बस आप इतना समझ लीजिए कि कुछ नहीं है ये मैसेज।
ऐसी ऐसी गंदी गंदी बातें ये लिखता है कि मैं बोल नहीं पा रही हूँ वो गंदी बातें, बहुत गंदी गंदी बातें करता सर ये। तो बस मैं यही कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ इस तरीके का हरकत ना करें, क्योंकि मैं जो चीज़ नहीं चाहती हूँ करना फिर मुझे वो करना पड़ जाएगा। मैं नहीं चाहती आपके ख़िलाफ़ एक्शन लूँ, क्योंकि मैं अभी ये पुलिस और ये थाने के चक्कर में नहीं पड़ना चाहती। लेकिन अगर आपने दोबारा ऐसी हरकत की तो मैं जाकर आपके नाम से F.I.R करूँगी।
करना ही पड़ेगा। न जाने आपके जैसे कितने लोग आएंगे और कहेंगे कि दावा करेंगे कि हम इतना पैसा दिए, इतना पैसा दिए। डोनेशन का पैसा कभी वापस नहीं हो सकता है। व्यक्तिगत रूप से आपने जो डोनेशन दिया है वो एक जगह रखा हुआ है, उस पर सरकार की हक है, वो सरकार कहीं ना कहीं से जवाब मांगेगी आने वाले टाइम में, अगर बच्चे को सुइया नहीं लगता है तो। आप अयांश को देखिए ना, देखिए इस बच्चे को क्या गलती है। अयांश का पता है आपको अयांश का मतलब क्या होता है? अयांश का मतलब होता है भगवान रूपी, भगवान की देन। ये कहीं ना कहीं बच्चा भगवान की देन है। कहाँ से आ गया ऐसा बीमारी? बिहार में पहला ऐसा बच्चा था जिसको इस, इस तरह का बीमारी हुआ। और कहाँ, मुझे इतिहास गवाह है, इतिहास में जाके देख लीजिए कि किस बच्चे के लिए सात करोड़ चौबीस लाख इकट्ठा किया गया है। इस डोनेशन में, इस मुहिम में छोटे से लेके बड़े लोग आए और अयांश को बचाने के लिए इतने पैसे इकट्ठा किए। भले ही आज अयांश की ज़िंदगी जो है कहीं ना कहीं मौत से कहीं ना कहीं जूझ रही है, मौत के कगार पे अयांश पहुंच चुका है। यहाँ पे आप लोगों को सपोर्ट की ज़रूरत है। मैं बार बार कर रहा हूँ कि कहीं ना कहीं आप लोगों को सपोर्ट की ज़रूरत है। आप हैं कि आप कॉल करके इसको और भी, इनको और भी मानसिक प्रताड़ना दे रहे हैं, इनकी हिम्मत को तोड़ रहे हैं आप। लास्ट में क्या गुहार लगाना चाहती हैं?
सर मैं बस सब लोगों से बस यही कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ अयांश की मदद करिए, अयांश की हेल्प करिए, क्योंकि सरकार तो हमारी हेल्प नहीं कर रही है, आप आम जनता ही हमारी मदद कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आपके घर भी ऐसा होता है, ये तो बहुत दुर्लभ बीमारी है, कुछ भी होता है तो हम और आप ही साथ खड़े होकर एक दूसरे की जान बचा सकते हैं। तो प्लीज़ अयांश को बचाइए, इसकी हालत दिन प्रतिदिन ख़राब होते जा रही है।
अयांश जरूर बचेगा। बिहारियों ने ठान लिया है कि इस बच्चे को बचाना है, मतलब बचाएंगे। जैसे गुजरात में बचाया, जैसे आंध्र प्रदेश ने बचाया, वैसे बिहार भी बचाएगा इस बिहार के लाल को। ये बच्चा बस एक साल का है। ये जो मुहिम चालू हुआ था जब ये बच्चा नौ महीने का था, क्या गलती थी इसकी? कौन जानता था कि इसको बीम-, ऐसी बीमारी हो जाएगा जो बिहार में आज तक हुआ ही नहीं है। जाइए एक और बीमारी हो गया, इस अयांश रूपी एक और बच्चा पैदा ले चुका है रोसड़ा में, उसको भी ऐसे में टाइप है। अगर इस बच्चे को सुइया नहीं लगेगा तो कोई भी समाज सेवा सेवक या फिर हम जैसे पत्रकार नहीं आएंगे उसको बचाने के लिए। इस बात को समझिए आप। इसलिए पहले अयांश की जो मुहिम है उसको तेज कीजिए। एक एक रुपया भी अगर पाँच पाँच रुपया भी अगर डेली डाल देते हैं ना, तो क-, कहीं ना कहीं अयांश की ज़िंदगी बच जाएगी। अयांश का खाता का डिटेल्स दिया हुआ है डिस्प्ले पे, वहाँ जाके आप गूगल पे या फ़ोन पे या अकाउंट में पाँच रुपया दस रुपया ही अगर रोज़ अगर डालते हैं आप, तो कहीं ना कहीं इनको बहुत सपोर्ट मिलेगा, इस बच-, इस माँ को बहुत सपोर्ट मिलेगा, इस बच्चे को बहुत सपोर्ट मिलेगा। हम, हम, हमारा क्या है, हम तो रोज़ आएंगे, न्यूज़ बना के चल जाएंगे, बचाना आपके हाथ में है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।